Iran और Israel के बीच इस वक्त हालात ऐसे हो गए हैं कि जल्द ही दोनों देश एक दूसरे के आमने सामने आ सकते हैं, ऐसे कई सारे कयास लगाए जा रहे हैं। तो Iran और Israel में अगर जंग होती है तो पलड़ा किसका भारी होगा, ये आपको समझाते हैं। हमास के पॉलिटिकल चीफ Ismail Haniyeh की हत्या के बाद Iran ने Israel को बदला लेने की धमकी भी दे दी है। हालांकि Israel ने न तो इस हमले की जिम्मेदारी ली है और न ही इस पर कोई आधिकारिक बयान जारी किया है, लेकिन माना जा रहा है कि Ismail Haniyeh की हत्या Israel की बदला लेने की कार्रवाई के तहत की गई है। यह भी माना जा रहा है कि इसे प्रधानमंत्री बेंयामिन नेतन्याहू की सीक्रेट एजेंसी मोसाद ने अंजाम दिया हो। Iran ने इसे अपनी प्रतिष्ठा का मामला बना लिया है क्योंकि यह हमला उसकी जमीन पर ही किया गया और ऐसी स्थिति में अगर Iran और Israel के बीच जंग छिड़ जाती है तो जानिए आखिर किसका पलड़ा ज्यादा भारी पड़ने वाला है। तो अगर दोनों देशों की सैन्य ताकत की तुलना की जाए, संख्या बल के हिसाब से Iran का पलड़ा भारी नजर आता है। अगर दोनों देशों के सक्रिय सैनिकों की बात की जाए तो Israel के पास 1,70,000 का सैन्य बल है, वहीं Iran इस मामले में बहुत आगे है, उसके पास 6,10,000 सैनिक हैं। लेकिन जब रिजर्व सैनिकों की बात आती है तो Israel आगे निकल जाता है। Israel के पास 4,65,000 सैनिकों की रिजर्व फोर्स है, तो Iran के पास 3,50,000 रिजर्व सैनिक हैं। पैरामिलिट्री के मामले में भी Iran को बड़ी बढ़त हासिल है। Iran के पास 2,20,000 की पैरामिलिट्री है, तो Israel के पास इनकी संख्या महज 35,000 है। थल सेना की ताकत का आंकलन किया जाए तो कुछ मामलों में Israel और कुछ में Iran आगे हैं। अगर टैंकों की बात की जाए तो Israel के पास 1370 टैंक हैं, वहीं Iran के पास इनकी संख्या 1996 है, यानी टैंकों के मामले में Iran काफी मजबूत है। व्हीकल के मामले में भी Iran आगे है, उसके पास पैंसठ हजार सात सौ पैंसठ व्हीकल हैं, तो Israel के पास तिरालीस हजार चार सौ सात व्हीकल हैं। सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी में दोनों देश लगभग बराबरी पर हैं। Israel के पास 650 सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी है, तो Iran 580 की संख्या के साथ थोड़ा ही पीछे है। लेकिन जब रॉकेट आर्टिलरी की बात आती है तो Iran 775 की संख्या के साथ मीलों आगे है। Israel के पास केवल 150 रॉकेट आर्टिलरी है। अगर दोनों देशों की एयर पावर की तुलना की जाए तो कुछ मामलों में Israel का पलड़ा Iran से भारी है। Israel के पास 612 एयरक्राफ्ट हैं, तो Iran के पास इनकी संख्या 551 है। Israel के पास 241 फाइटर क्राफ्ट हैं, तो Iran के पास 186 हैं। Israel के पास 23 स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट हैं, तो Iran के पास इनकी संख्या केवल 10 है। Israel के पास 155 ट्रेनर एयरक्राफ्ट हैं, तो Iran के पास 102 हैं। Israel के पास 14 टैंकर फ्लीट हैं, तो Iran के पास महज 7 हैं। हेलीकॉप्टर का बेड़ा भी Israel के पास पर्याप्त संख्या में है। Israel के पास 146 हेलीकॉप्टर हैं, तो वहीं Iran के पास 129 हेलीकॉप्टर हैं। Israel के पास 48 लड़ाकू हेलीकॉप्टर हैं, तो Iran के पास 13 हैं। अब बात कर लेते हैं नेवी की, तो इसमें भी कहीं Iran का पलड़ा भारी है तो कहीं पर Israel का। Iran के पास 7 फ्रिगेट्स हैं, तो Israel के पास एक भी नहीं है। Israel के पास 7 कार्वेट्स हैं तो Iran के पास तीन हैं। Iran के पास 19 सबमरीन है तो Israel के पास केवल पांच सबमरीन ही मौजूद हैं। और वहीं Israel के पास 45 पेट्रोल वेसल्स हैं तो Iran के पास इनकी संख्या 21 है। Iran के पास एक मरीन वॉरफेयर है तो Israel के पास एक भी नहीं है। तो देखिए, दोनों सेनाएं आपस में ताकतवर तो हैं ही, अपनी अपनी मजबूती के दावे तो दोनों ही की ओर से लगातार यहां पर किए जा रहे थे और हमने वो संख्या बल भी आपके सामने रख दिया कि कितने हथियार किस देश के पास मौजूद हैं और किसका पलड़ा किस पर ज्यादा भारी होता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर जंग शुरू हुई तो मिडिल ईस्ट के लिए ये एक बहुत बड़ी तबाही लेकर आएगी, क्योंकि कई सारे देश भी इसमें शामिल हो जाएंगे, क्योंकि एक दूसरे का साथ तो उनको देना ही होगा अपने वर्चस्व को बचाने के लिए, अपने देश के अस्तित्व को बचाने के लिए। इस खबर पर आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्शन के जरिए अपना फीडबैक हम तक जरूर पहुंचाइएगा। और तमाम न्यूज अपडेट्स के लिए अगर अभी तक आपने News18 India के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा।